हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, इस यूट्यूब परिवार के साथ मिलकर हमारी टीम लगातार भारत की जातियां, उनकी उत्पत्ति, उनके वंशज और इतिहास के सुनहरे पन्नों में उस जाति के बारे में क्या लिखा है, इन सभी मुद्दों पर प्रतिदिन हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। दोस्तों, आप सभी दोस्तों का इस यूट्यूब परिवार को बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। आशा करते हैं कि इसी प्रकार का सहयोग आप सदा इस यूट्यूब परिवार के प्रति बनाए रखेंगे। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे तूरी जाति का इतिहास। आज देखेंगे दोस्तों तूरी जाति का क्या इतिहास है, तूरी जाति के जो वंशज थे उन्होंने इतिहास में किस प्रकार अपनी छवि छोड़ी है, सुनहरे पन्नों में किस प्रकार तूरी वंशज के लोगों ने अपनी छाप छोड़ दी है। दोस्तों, बात करेंगे वीडियो में तूरी जाति की उत्पत्ति किस प्रकार हुई, तूरी जाति मूल रूप से भारतीय थी या अन्य स्थान से आकर भारत में बसी थी। दोस्तों, इन सभी मुद्दों पर आज आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। दोस्तों, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल के प्रेस को नोट कर लें, क्योंकि हमारी टीम लगातार भारत की जो जातियां हैं उनकी उत्पत्ति, वंशज और इतिहास के बारे में प्रतिदिन आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। दोस्तों, शुरू करते हैं आज के वीडियो को। तूरी भारत के झारखंड, बिहार, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल राज्य में पाई जाने वाली एक जाति है। बांस पारंपरिक रूप से घरेलू वस्तुओं के निर्माण और खेती में शामिल है। 1931 में ब्रिटिश काल के दौरान उन्हें आदिवासी जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया था। 1936 में फ्लोरिडा के रूप में सूचीबद्ध किया गया। दोस्तों, पहले इन्हें आदिवासी जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया था 1931 के अंदर ब्रिटिश काल के अंदर तूरी जाति को। फिर दोस्तों 1936 में इन्हें फ्लोरिडा के रूप में सूचीबद्ध किया गया था तूरी जाति को। पटना मंडल, तिरहुत, बंगाल, हाजीबाग और मानभूम में प्रांतीय जाति में ये तूरी जाति दोस्तों शामिल है। प्रभुत्व के बाद उन्हें उड़ीसा, झारखंड और पश्चिम बंगाल में अनुसूचित जाति सूची के अंदर दोस्तों इन्हें शामिल किया गया है। तूरी को कई उप समूहों में विभाजित किया गया है। वे आगे विभिन्न बहिर्विगी कुलों में विभाजित है। तूरी का परिवार अधिकांश पितृस्थानीय और पितृवंशीय होता है। दोस्तों, ये तूरी जाति के लोग वे खेती, खिलौने निर्माण और श्रम में श्रमिक होते हैं। उड़ीसा जो उड़िया है, लाहरिया है, हिंदीबा है, उनका त्यौहार काली पूजा, दुर्गा पूजा, नुखाई, राजा ढोला, रथ यात्रा, मकर है। आधुनिक काल में टोकरी निर्माण का पारंपरिक व्यवसाय खतरे में है, क्योंकि बाजार में प्लास्टिक के घरेलू सामान बहुत उपलब्ध है, लेकिन त्योहारों के दौरान बांस से बनी पारंपरिक टोकरे की मांग रहती है। सर्वप्रथम शिल्प कला के संसार में मिट्टी कला के बाद यदि कोई कला आई तो वह बांस कला है। मानव प्रारंभ से ही कला प्रेमी रहा है। दोस्तों, तूरी जाति का बांस कला से बहुत ज़्यादा संबंध रहा है। तूरी जाति के प्राचीन लोग शिल्प कला में विश्वास रखते थे, शिल्पी हुआ करते थे दोस्तों, और बांस का काफ़ी महत्व है तूरी जाति के अंदर। तो मानव प्रारंभ से ही कला प्रेमी रहा है। उसने जब अपने हाथों से कलात्मक चीज़ें बनानी आरंभ की तो उसी समय से बांस की वस्तुएं बनती बनाती आ रही है।
मतलब बनती आ रही है दोस्तों। प्रकृति आवश्यकता उपलब्ध संसाधन के अनुरूप ही कला का निर्माण एवं विकास होता है। मानव अपने जीवन में इसे अंगीकार कर स्वयं की समाज की आवश्यकता की पूर्ति बेखूबी से करता है। तूरी बांस के दक्ष कलाकार होते हैं। ये अपनी जादुई उंगलियों से अनेकों वस्तुएं बनाते हैं। उनके अलावा बांस काम मह, महली, गोंड, डामुरा, बिरजिया हो या संताली पहाड़ियाँ आदि इन जनजातियाँ यहाँ कार्य करती है। ये लोगों की हर तरह की आवश्यकता, चाहे वह घरेलू कार्य हो, कृषि कार्य हो, पर्व त्यौहार या संस्कार, शादियों की आवश्यकता बांस निर्मित सामानों की पूर्ति करते आ रहे हैं, भविष्य में ही करते रहेंगे। साथ ही ये इनकी जीविका के भी साधन हैं। तूरी जाति का नाम टुनने बिनने के कारण ही तुरी पड़ा है दोस्तों। दूसरे समुदाय के लोग इन्हें सामान के साथ मिस्त्री या गुरु कहकर संबोधित करते हैं। ये झारखंड में लोहार को भी गुरु अर्थात बड़ा संबोधित करते हैं। झारखंड की ये विशेषता तुरिन की उत्पत्ति कथा से जाहिर होता है कि लोग अधिक पुरुष सुपा भक्त के वंशज हैं जो बांस में काम करते थे। तुरी अनेकों गोत्रों जैसे कि माइलवार, हासदा, चरहान, बागे, सुरइन, तमगड़िया, इयद, लकड़वार, झाड़ी, इंदवार, सांवर आदि में विभाजित है। ये गोत्र पर आधारित है दोस्तों। इनके समाज में गोत्र के आधार पर काम बांटा बंटा हुआ है। जैसे माइलवार राजा जो सुरिन ठाकुर थे, जो पाने समाज में अपने ही सामाजिक कार्यों का निर्वाह करते थे। ये छोटा नागपुर के लगभग सभी पर्व त्यौहार मानते हैं। साथ ही कुल देवता की पूजा, सावन सप्तमी के दिन बड़ पहाड़ी मतलब खूंटी पूजा, देव उठान, सोहराई आदि मनाते हैं। ये बकरे मुर्गे की बलि और पूर्वजों को तपान मतलब हड्डियां चावल से निर्मित पेय पदार्थ भी ढालते हैं। भूत देव में भी विश्वास करते हैं दोस्तों। ऐसे तो तुरी या बांस शिल्पकार सभी गांवों में दो चार घर के अलावा कहीं कहीं पर बीस पंद्रह से बीस घर तक पाए जाते हैं। ये वैसे स्थानों पर निवास करना पसंद करते हैं जो जंगल से समीप हो, बाजार बस्तियों से भी दूर न हो, ताकि बांस से बनाई गई चीज़ों को बेचकर अर्थ की जो आर्थिक है या अर्थ है इसकी प्राप्ति कर सके तथा अपनी आर्थिक विकास कर परिवार की रोजी रोटी की आपूर्ति हो सके। दोस्तों, जब प्राचीन काल के अंदर विदेशी आक्रांता भारत में घुसे थे तो विदेशी आक्रांतों को बाहर निकालने में राजा महाराजों की सेना में तूरी जाति के लोग शामिल थे। ये तूरी जाति के लोग जो राजा महाराजा की सेना में शामिल हुआ करते थे, विदेशी आक्रांतों को बाहर निकालने में अपना भरपूर सहयोग इन इन दोनों जातियों मतलब तूरी ने दिया था। दोस्तों, ये जो नेशनल मूवमेंट उसके बाद शुरू हुआ या फिर ब्रिटिश काल जिसको बोलते हैं ब्रिटिश भारत बोलते हैं, अंग्रेज जब भारत में घुस गए थे तो अंग्रेजों को बाहर निकालने में इन्हें अलग अलग प्रकार की जातियां घोषित कर दी थी, आपराधिक ट्राइबल्स के अंदर रखा गया था। लेकिन इन्होंने भी अपने जो कार्य थे वो जारी रखे, लगातार अंग्रेजों से संघर्ष करते रहे और आखिरकार सभी भारतीयों के साथ मिलकर तूरी जाति के लोग भी अंग्रेजों को बाहर निकालने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका दोस्तों इनकी रहती है, ताकि नेशनल मूवमेंट में इन्हें आज भी याद किया जाता है। दोस्तों, तूरी जाति हमेशा भारत के सुनहरे पन्नों में याद की जाएगी। इनके वंशज और सभी भारतीय इन्हें याद रखेंगे दोस्तों। तो आज के वीडियो में हमने तूरी जाति का इतिहास, उसकी उत्पत्ति, उसके वंशज, इसके बारे में दोस्तों आपके सामने जिक्र किया है। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को और दोस्तों अपने सोशल मीडिया पर शेयर करें ताकि तूरी जाति के लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों, कल मिलते हैं फिर न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।